कैसे हो दोस्तों? STREE2 ने भाई जिस तरीके से धमाका किया उसके बारे में बात करेंगे। स्पेशल स्क्रीनिंग KHEL KHEL MEIN को लेके भी मैं मेरा रिव्यू आएगा थोड़ी देर बाद, बताऊंगा मैं आपको कि क्या एक्सपीरियंस था। एक बात ज़रूर कहूँगा, कुछ इतने मूर्ख लोग हैं ये AkshayKumar के जो कुछ फैंस को इतना सी बना रहे ये लोग, कुछ यूट्यूबर्स, कि भाई ये मूवी इतनी हालत बुरी है इस फिल्म की, और बोल रहे कि भाई मचा दिया, भाई ADVANCE BOOKING बढ़ गया। अबे तुम 37 लैक्स पे अगर इतने खुश हो तो भाई मतलब बस 2 करोड़ ही से ही खुश हो क्या? 37 लैक्स से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो? फर्स्ट ADVANCE BOOKING की जो हालत है ये क्या खुश होने जैसे कि नहीं नहीं भाई 200 शोज बढ़ गए, 300 बढ़ गए। अबे पर ADVANCE BOOKING एक एक लाख भी नहीं बढ़ रहा है, उसका क्या? तुमको कौन बना रहा है भाई? तुम क्या अनपढ़ हो चुके हो क्या पूरे के पूरे? कौन है भाई इस टाइप का जो बोल रहे हैं कि भाई मच गया, थोड़ा देखो अभी ग्रो हुआ है। भाई ग्रो हुआ ना मतलब 37 लाख ग्रो हो गया क्या? 4 लाख ही तो ग्रो हुआ है मतलब। भाई ऐसे फैंस, मतलब मैं पाकिस्तानी हूँ नहीं यार, पाकिस्तानी भी कुछ टैलेंटेड होते हैं यार तुम लोगों से। तुम अगर इसमें खुश हो तो रहो ना भाई। 43 लाख का VEDAA का ADVANCE BOOKING है, 9 करोड़ का ADVANCE BOOKING STREE2 का हुआ है। लाइव रिपोर्ट देख रहा था मैं ट्विटर पे। चलो फिर भी STREE2 से तो नामुमकिन है जीतना, बट VEDAA भी तुमको पेल रही है यार एट प्रेजेंट। तुम क्या मतलब कौन बताता है तुमको ये चीज़ें? बाय the way review के बारे में अगर मैं बात करूँ तो मैं रिव्यू दूंगा थोड़ी देर बाद। एक बात कहूँगा कि जो कुछ ये 2-3 जो निगेटिव रिव्यू वाले हैं ना, इन्होंने बेवजह का ख़राब बोला है इस फिल्म को। मैं एक्सपीरियंस वाइज बोल रहा हूँ ये चीज़, मूवी देखने के बाद मूवी को बेवजह का ये लोग ख़राब बोल रहे हैं। मैं पूरा डिटेल दूंगा, मैं कोई स्पॉइलर नहीं दूंगा, पर रिव्यू मूवी स्टोरी अच्छी है। It's not like excellent comedy movies like Akshay, because हम ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, बट बुरी नहीं है ये लोग। जो 2-3 रिव्यूज़ आपने देखे होंगे ना, कल बुरे दिए गए थे कुछ लोगों की तरफ से, झूठे थे, या फिर मैं कहूँ कि वो हेटर्स के थे। बट भाई ये फिल्म जो ADVANCE BOOKING है ना, वो अगर आपको एंजॉय करना तो करो, नहीं नहीं भाई ग्रो हो गया ये हो गया, ठीक है भाई। 37 लाख अगर अच्छे है तो बहुत अच्छी बात है। 125 करोड़ बजट है, 3 नहीं बल्कि 8-9 मूवीज़ का clash है, क्योंकि तेलुगु में 3-4 मूवीज़ है, तमिल में 1-2 फिल्में आ रही है, ऊपर से 3 ये फिल्में हैं, उनमें से 2-3 तो, अ, पैन इंडिया रिलीज़ है। इतना डेंजर खतरा होने के बाद भी ये लोग मुझे बता रहे कि नहीं नहीं भाई ग्रो हो जाएगा, थोड़ा रुक जाओ। अरे रुक ही तो रहे हैं भाई, परसों तो शो है इसका लोगों का, तुम्हारी मर्जी वो, मुझे क्या करना है। हम अगले 3-4 दिन में क्लियर कर देंगे इस मूवी का क्या होगा हाल।
इसमें अगर आप ये बोल रहे हो कि कुछ जादू हो जाएगा और अच्छे यूट्यूबर्स भाई बहुत अच्छा रिव्यू देंगे इस फिल्म का, मैं एक बात बोल रहा हूँ, इसका सबसे बड़ा एक इशू क्या है कि जो यूट्यूबर्स है ना, क्योंकि जो मैंने एक चीज़ नोटिस की है ना, ये जो फिल्म में अच्छा होने के बाद भी ये यूट्यूबर्स इसका एक निगेटिव पॉइंट है जो मैं नहीं बताऊंगा, बट ये लोग ऐसे ऐसे ही उसको ही पकड़ने वाले, ये देख लेना तुम लोग। अभी नहीं, हम रिवील करेंगे ये चीज़, बट अभी नहीं, क्योंकि वो निगेटिविटी फैलती है। पर ये यूट्यूबर्स बाकी सब अच्छा ही छोड़ के ऐसा ही कुछ पकड़ेंगे। और देख लेना ये जो अक्षय के जो हेटर वाले यूट्यूबर है ना, ये देखो सच बोल रहा हूँ, उनको दो तीन रीज़न मिल जाए, मिल गए हैं इस मूवी को पेलने के। और भाई ऑलरेडी ADVANCE BOOKING की लगी पड़ी है और इसके कुछ मूर्ख फैंस, अंधे फैंस, नहीं नहीं ग्रो हुआ, एक गधा है, चलो मैं उस गधे का नाम भी आज रिवील कर देता हूँ। वो मुझे क्या बोल रहा है मालूम है, एक सेकंड अभी बता देता हूँ। वो गधे, गधा क्या बोल रहा है, एक सेकंड, नाम क्या है, हाँ एक गधा है, एक मिनट, हाँ, G M gamer twenty zero seven कुछ नाम है। ADVANCE BOOKING ने रफ्तार पकड़ी, यस शोज भी बढ़ गए, ग्रो पचास लाख विद ब्लॉक सीट्स। अरे बेवकूफ़ आदमी, <laughs> पचास लाख विद ब्लॉक सीट्स का मीनिंग समझता है क्या तू? और थर्टी सिक्स लाख मोमेंटम पकड़ लिया, अब देखना, अबे क्या घंटा देखेगा तू? हाँ तुझे थोड़ा अनपढ़ वनपढ़ है क्या थोड़ा तू? थर्टी सिक्स लाख के ADVANCE BOOKING, वो भी भाई दो तीन करोड़ का बजट होता तो बात अलग है, एक सौ पच्चीस करोड़ वाला बजट ये बंदा मुझे बोल रहा है देखना। और ये वही गधा है जो सरफिरा के वक्त भी उड़ रहा था। अबे सरफिरा का ADVANCE BOOKING सत्तर लाख हुआ था भाई, ये अभी भी थर्टी सेवन लाख पे है। कल तक चलो होप करता हूँ कि मैं उसको तो तोड़ दे। और याद करो उसकी ओपनिंग क्या थी। मतलब मैं प्रैक्टिकल बोल रहा हूँ तो ये मुझ पे ही आ रहे हैं भाई। तुमको प्रैक्टिकल नहीं चाहिए क्या? झूठ बोल दूँ क्या? मचा दिया मचा दिया करूँ क्या? उसने आज तक तुमको क्या सच्चाई बताई है आज तक, बोलो तो। बताया कुछ क्या? उसके हिसाब से कोई हो गई क्या हिट मूवी? करके बताई उसने हिट? वो तो बाईस लाख के ADVANCE BOOKING पे भी उड़ता है, बाईस लाख कलेक्शन पे उड़ता है वो बंदा। ADVANCE BOOKING को मारो गोली यार, अनपढ़ मत बनो, बाकी तुम लोगों की मर्जी है, बनना है तो बनो, फर्क नहीं पड़ता है मुझे। मैं सच्चाई बोलना नहीं छोड़ूंगा। ADVANCE BOOKING इतना थर्ड क्लास है कि मैं क्या ही बोलूं। और VEDAA वालों को भी बोलूंगा मैं, आपका भी ADVANCE BOOKING अच्छा नहीं है। वो तो भाई सिक्सटी करोड़ आपका बजट है इसलिए मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, बट ADVANCE BOOKING अच्छा तो नहीं है। और STREE 2 का इतना अच्छा है, सेवेंटी करोड़ बजट है खाली, इतना अच्छा ADVANCE BOOKING है कि ये चार सौ करोड़ भी नेट कलेक्शन गई ना तो कुछ, कुछ बोल नहीं सकते, इतना डेंजर है। इसका कलेक्शन प्रेडिक्शन करना मुश्किल है। पर भाई ऐसे फैंस से भी बचो और ऐसे यूट्यूबर्स से भी बचो, बाकी तुम्हारी मर्जी, नहीं बचना है तो मत बचो।
सपने में ही रहो कि सपनों की दुनिया जादू हो जाएगी भाई, वर्ड ऑफ माउथ अच्छा हो जाएगा। वर्ड ऑफ माउथ नहीं देगा होगा अच्छा इसका। ये टिपिकल अक्षय कुमार कॉमेडी फिल्म नहीं है, ये मैं बोल सकता हूँ आपको मेरे एक्सपीरियंस से। मैंने जो हम एक अक्षय को एक वेलकम टाइप का एक अंदाज देखते हैं ना, नहीं है। और ये लोग वैसा ही कुछ पकड़ेंगे, और मैं झूठ नहीं बोलता कभी भी।